हेलो दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत है फिर से हमारे नए यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों यह हमारी गाय है जो कि चार दिन से बहुत ही ज़्यादा patla gobar kar rahi hai, पता ही नहीं चल रहा है कि गोबर है या नहीं है, इतने ज़्यादा patla gobar kar rahi hai. तो आप उसे कैसे सही कर सकते हो, मैं आज आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं और आपको इसमें क्या दव, कौन सी दवा पिलानी चाहिए ये भी मैं आपको बताना चाहता हूं और इस वीडियो में दिखाऊंगा कैसे कौन सी दवा देना है, कैसे पिलाना है, सारी डिटेल में आपको मिलने वाली है। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे हैं सुरु बोलस। दोस्तों सूरी जो सुरु बोलस होता है वह पशु के लीवर को मजबूत करता है, लीवर को कमज़ोर होने से बचाता है और जो कमज़ोर लीवर होता है उसे सही करता है। लीवर कमज़ोर होगा तो ऑटोमेटिक आपकी पशु patla gobar करेगी। उसके साथ दोस्तों आता है रा बोलस। दोस्तों रा बोलस बुखार में भी काम करेगा और डायरिया भी काम करेगा और दर्द में भी काम करेगा। आप देखते हो हमारे हाथ में सुरु बोलस यहाँ पर रखा हुआ है, उसके साथ साथ आपको रा बोलस भी दिखाई दे रहा होगा। आपको दो सुरु बोलस और दो रा बोलस आपको अपने गाय भैंस को देना होगा। जो भी आपकी पशु patla gobar kar rahi hai, आपको दो दो बोलस लेकर इस बुक लेना पड़ेगा, बहुत ही बार बारीकी से बुकना पड़ेगा ताकि कुछ दवा की कड़ न रहे जिसे पशु को पीने में प्रॉब्लम होती है। तो आप देख सकते हो हमने दवा को बहुत ही अच्छी तरीके से बुक लिया है। बुकने के बाद आपको एक प्लास्टिक की शीशी लेनी पड़ेगी, प्लास्टिक का डब्बा, उसी से आपको ये इस दवा को पिलाना होगा। दोस्तों मैं आपको फिर बताता हूँ, सबसे पहला बोलस सुरु बोलस, उसके बाद आता है रा बोलस। रा बोलस दस्त, बुखार और जख्म तीनों में काम करता है, जहाँ पर भी हो आप वहाँ पे यूज करा सकते हैं। दोस्तों उसके साथ साथ आपको देना कैसे है, आपको दो दो बोलस देना है दिन में दो बार, एक टाइम सुबह एक टाइम शाम। अगर आप ऐसा दो से तीन दिन तक लगातार कर देते हो तो दोस्तों मैं आपको 99.99% गारंटी के साथ बता रहा हूँ, आपकी पशुओं में डायरिया ख़त्म हो जाएगी, वो भी जड़ से ख़त्म होगी। कभी-कभी डायरिया ख़त्म होता है फिर हो जाता है, ऐसी समस्या आपको देखने को नहीं मिलेगी, आपके पशु को डायरिया सही हो जाएगी। आप सिंपली से इस दवा को अच्छे से घोल कर अपने आप अपने गाय भैंस भेड़ बकरियों को पिला सकते हैं। और भेड़ बकरियों के लिए टैबलेट में आता है और बड़े पशु के लिए बोलस में आता है। दोस्तों आपको इस दोनों दवा की एमआरपी करीब सत्तर से अस्सी रुपीज़ पड़ जाएगा एक टाइम का दवा, यानी दो टाइम का दवा करीब डेढ़ सौ के नियर अबाउट पड़ेगा। आपको चार दिन तक, दो से तीन दिन तक लगातार इस दवा को देना है, आपके पशु में डायरिया हमेशा के लिए सही हो जाएगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद हमारे प्यारे यूट्यूब फैमिली मेंबर।